तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung के मोबाइल की एक हिडन सेटिंग जो कि Samsung के हर मोबाइल में होती है। तो दोस्तों Samsung के मोबाइल की जो सेटिंग है इसको कैसे इनेबल करेंगे और इसमें आप क्या-क्या कर सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले बता दूं, इस सेटिंग को इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा, Volume Up key और साथ में साथ में जो power key है उसको दबाना होगा और उसके बाद वहाँ पर बहुत सारे फंक्शंस आ जाएंगे और आपको उसमें कहीं से भी फंक्शन को यूज़ कर सकते हैं, या कह सकते हैं कि आप एक शॉर्टकट क्रिएट कर लेंगे फंक्शंस का और आप power key power key plus volume up key से उसको ईजिली एक्सेस कर पाएंगे और इनेबल और डिसेबल कर पाएंगे। दोस्तों ये ऑप्शन आपको कहाँ मिलेगा, कैसे उसको इनेबल करना है इस सेटिंग को और इसमें क्या-क्या ऑप्शन वर्क कर सकते हैं दोस्तों, तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं पहले आपको करके बताया था, आप देख रहे हैं दोस्तों ये Volume Up key और ये power key को मैंने बस एक बार क्लिक करना है तो आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा जिसका नाम है डायरेक्ट एक्सेस, और इसमें मैंने दो फंक्शंस को इनेबल करके रखा है कि मैं यहाँ से दो फंक्शन को यूज़ कर सकता हूँ। आपको दिख रहा होगा mute all sound and interaction control. अब इनमें से मेरे को जोन सा भी एक्टिवेट करना है तो उसमें सिंपली मुझे यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है और वो ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो जाएगा। और अगर मुझे उसको डिसएक्टिवेट या बोल सकते हैं डिसेबल करना है तो वापस मुझे power key और Volume Up key को बस एक बार दबाना रहेगा, ये ऑप्शन ऑटोमेटिक ओपन हो जाएंगे और यहाँ से मुझे इसको ऑफ कर देना है। तो ये होता है डायरेक्ट एक्सेस या बोल सकते हैं डायरेक्ट फंक्शन, जिससे आप इनेबल करके बहुत ईजीली टास्क को अपने पूरे कर पाएंगे और फंक्शंस को इनेबल कर पाएंगे। तो ये तो मैंने दो बताए, इसमें आप बहुत सारे फंक्शंस को इनेबल कर सकते हैं और चाहे तो आप सिंगल फंक्शंस को भी इनेबल कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल की जाना है आपको सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी का, आपको दिख रहा होगा। एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है एडवांस सेटिंग का, आपको उस पर जाना है। उस पर जाने के बाद आपको सबसे ऊपर ऑप्शन मिल रहा है डायरेक्ट एक्सेस में side and volume up key का, आपको उस पर जाना है सबसे पहले वाले पे। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ रहता है, आपको कर लेना है इसको ऑन। इसको ऑन करेंगे तो आपको यहाँ इतने सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं आपको। बाय डिफ़ॉल्ट मैं यहाँ से सबको बंद कर देता हूँ और एक मैं यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी वाला ऑप्शन को ऑन कर देता हूँ। अब मैं अगर बैक आ गया हूँ, पूरा बंद कर दिया। एक्सेसिबिलिटी वाला ऑप्शन को अगर आपने टिक कराया तो मतलब होगा क्या, जैसे ही आप यहाँ पर Volume Up key और ये power key को दबाएंगे तो वो एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे आपको ले जाएगा, सीधा शॉर्टकट्स बन जाएगा और आपको वहाँ पर ले जाएगा। तो पहला तो हो गया फंक्शन, अगर आपको इनेबल करके यूज़ करना है तो इसका कर सकते हैं। उसके बाद आप जाएंगे वापस यहाँ पर वॉइस असिस्टेंट को ऑन कर सकते हैं। इसके लिए आपको उसको अलाउ की परमिशन देनी पड़ेगी और ये वॉइस असिस्टेंट यहाँ पर वर्क करना चालू हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे, आपको यूनिवर्सल स्विच का भी दिया है, उसको भी यूज़ कर सकते, अलाउ कर सकते हैं। मैन्युफैक्चर मैग्नीफायर विंडो का यूज़ कर सकते हैं, कलर इन्वर्जन का यूज़ कर सकते हैं, हाइट कंट्रास्ट फॉन्ट्स का यूज़ कर सकते हैं, mute all sound and interaction control. अब मैं आपको इनका यूज़ करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको एक्सेसिबिलिटी का मैंने बता ही दिया। उसके बाद है वॉइस असिस्टेंट का। अगर आप वॉइस असिस्टेंट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर वॉइस असिस्टेंट हो गया और आपको जो भी क्लिक करेंगे तो आपको बोल के सुनाने वाला, like
Custom actions. Swipe up or down to select the double tap to activate.
तो ये होता है। अगर आपको इसको ऑफ़ करना है वापस तो वापस यहीं क्लिक करेंगे और इसको ऑफ़ कर देंगे तो ये ऑफ़ हो गया।
Double tap and voice voice assistant off.
ऑफ़ नहीं हुआ है, ऑफ़ हो गया है, ऑफ़ हो गया। उसके बाद दोस्तों मैं आपको सेकंड बताने वाला हूँ या बोलता हूँ थर्ड बताने वाला हूँ, मैग्नीफायर विंडो का कैसे यूज़ करते हैं। लाइक मैं आपको ले चलता हूँ गैलरी पे, या आप कहीं का भी जाके उसका यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ये गैलरी पे शायद अपनी फ़ोटो खोल ली है। अब मैं आपको इसको यूज़ करना बता देता हूँ। यहाँ पर मैं गया, अब यहाँ पर जैसे ही मैं मैग्नीफायर वाले को ऑप्शन को ऑन करूँगा, यहाँ पर क्या होगा, एक आप देख सकते हैं दोस्तों एक डायलॉग बॉक्स ऑप्शन हो गया है। अब यहाँ पर आपको कोई जूम करना है तो आप सिंपली यहाँ से, ये तो मैंने फ़ोटो पे बताया, आप चाहें तो कोई सेटिंग में सेटिंग पे लेके भी बता देता हूँ। लाइक आप ये सेटिंग्स पे आ गए तो आप देखेंगे उतना एरिया जितना हाईलाइट्स हो रहा है वो पूरा का पूरा जूम में रहने वाला है। आप चाहें तो उसको देख सकते हैं, जूम आउट जूम इन जैसा आप करना चाहें। मैग्नीफायर अगर आपको कोई तकलीफ हो रही है कोई चीज़ पढ़ने में तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है मैग्नीफायर विंडो का, इसका भी यूज़ आप कर सकते हैं। इसको ऑफ़ करने के लिए वापस आपको वहीं जाना है और इसको यहाँ से ऑफ़ कर देना है, तो ये ऑफ़ हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों वापस एक और ऑप्शन दिया गया है वहाँ पर, एक मिनट दोबारा दबाता हूँ मैं। यहाँ पर कलर इन्वर्जन का, कलर इन्वर्जन का आपको पता ही होगा, जैसे ही मैं कलर पे क्लिक करूँगा कलर पूरे इन्वर्जन हो जाएंगे, या गैलरी में जाएंगे तो नेगेटिव फॉन्ट में पूरे पूरे आपके कलर हो जाएंगे। तो अगर आप उसको हटाना हो डिसेबल, वापस उस पर क्लिक करना होगा दोनों को कंटिन्यू, और वहाँ पर क्लिक कर देंगे तो वो वहाँ से हट जाएगा। उसके बाद वहाँ पर आपको दिया गया है हाई कंट्रोल फॉन्ट। आप अगर अभी फॉन्ट देखेंगे कैसे हो रहे हैं, आप जैसे ही उसको इनेबल करेंगे तो आपके जो फॉन्ट है वो देख रहे हैं आप हाई कंट्रास्ट हो जाएंगे, तो आपको ईजिली विजिबल हो जाएंगे। ये होता है हाई कंट्रोल मोड। उसके बाद है सबसे नीचे, उसके बाद नीचे है म्यूट ऑल साउंड का। ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। कभी आपको कोई मीटिंग में या कोई अर्जेंट में म्यूट करना हो तो आपको सिंपली म्यूट ऑल साउंड पे कर देंगे तो जितने भी साउंड है, चाहे वॉल्यूम की के चाहे कॉलिंग के, जितने भी साउंड होते हैं सब बाय डिफ़ॉल्ट स्लो हो जाएंगे। तो ये भी बहुत अच्छा काम है, या बोल सकते हैं म्यूट हो जाएंगे। उसके बाद सबसे लास्ट फीचर है इंटरेक्शन कंट्रोल, जो कि बहुत शानदार है। इसमें होता क्या है दोस्तों, ये देखिए जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ये कोई ना कोई ऐप पे वर्क करता है। लाइक मैं यहाँ पर गैलरी ओपन कर लेता हूँ, गैलरी नहीं ओपन करता मैं, यहाँ पर व्हाट्सअप ही ओपन कर लेता हूँ। व्हाट्सअप पे अपनी कोई चैट ही ओपन कर लेता हूँ। तो उसको मैं, ये मैंने व्हाट्सअप की अपनी कोई चैट ओपन कर ली है और मैंने इसको यहाँ क्लिक करा और इसको इंटरनेट कंट्रोल को ऑन कर दिया। यहाँ ऑन करने के बाद आपसे एक परमिशन पूछेगा ओके का, और ये आपसे एक डायलॉग वो ऑप्शन हो जाएगा। इसके लिए एक अलग से मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है। आप यहाँ क्या कर सकते हैं, अगर आप ब्लॉक होल्ड पे कर देंगे तो होगा कि आप डन कर देंगे, अब यहाँ पर कुछ भी वर्क नहीं होने वाला है, पूरी स्क्रीन ब्लैंक हो गई, या बोल सकते हैं पूरी स्क्रीन का टच बंद हो गया, क्योंकि मैंने ब्लॉक होल स्क्रीन कर दिया था। अब यहाँ पर कोई भी टच वर्क नहीं करने वाला कहीं से कहीं तक। वापस डिसेबल करना हो तो वापस उस पर क्लिक करना पड़ेगा तो ही ये डिसेबल होगा। अब डिसेबल हो गया, अब चलने लगा। इसमें आप और ऑप्शन दिए गए, आप एक पर्टिकुलर जगह को भी कर सकते हैं। लाइक यहाँ ओके करा, अब यहाँ मैंने ब्लॉक से हटा दिया, अभी मैंने यहाँ पर जैसे यहाँ कर दिया इस एरिया पे कि इस एरिया पे ना चले, यहाँ से यहाँ तक ना चले टच, और ये यहाँ से यहाँ तक ना टच चले। उसके बाद आप देख सकते हैं हाईलाइट हो गया और मैंने यहाँ से इसको डन कर दिया। अब मैं यहाँ यहाँ तक चला रहा हूँ चलेगा, अगर मैं यहाँ चलाऊँगा टच नहीं चलेगा। जहाँ भी आप देख रहे होंगे ये फोकस आ रहा है वहाँ टच नहीं चलेगा। तो ये होता है इंटरेक्शन कंट्रोल, जिसके लिए डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, मैं उसका लिंक आई बटन पे दे दूंगा, चाहे तो आप वहां जाके इसको देख सकते हैं। दोस्तों ये हिडन सेटिंग थी Samsung की तरफ से। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग मेरी वीडियो को देखते ज़रूर हैं बट मेरे चैनल Subscribe नहीं कर रहे हैं। दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें ताकि मैं और ज़्यादा मोटिवेट हूँ और अच्छी से अच्छी वीडियो आपके लिए ला सकूँ। आपको अगर मेरी वीडियो नहीं पसंद आ रही है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं उसमें सुधार करने की कोशिश करूँगा और बेहतर करने की कोशिश करूँगा दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो नहीं करा है तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। तो थैंक यू.